इसको इंगलिश में हम एकॉनमिक सेंसिस के नाम से जानते हैं जैसा कि हाल में ये निउस में रहा है कि 13 दिसेंबर 2019 को डेली में 7 एकॉनमिक सेंसिस की शुरुआत हो चुकी है डेली आर्थिक जनगर्णा शुरू करने वाला 26 स्टेथ है जबकि 20 स्टेथ और 5 उनिन टेरिटरीज में ये काम पहले से ही चल रहा है इस बार के एकॉनमिक सेंसिस में एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टन फैक्टर है डिजिटर प्लैटफॉर्म क्योंकि इस बार ये सेंसिस डिजिटर प्लैटफॉर्प में कंडट कराया जा रहा है जो की पूरे 6 महिने में ही कंप्लीट हो जाएगा इससे पहले जब एकॉनमिक सेंसिस ट्रेडिशनल वे से कराया जाता था तो उसमें 2 साल का समय लगता था 2 साल इग्जैक नहीं, almost 2 years, or little more than that अब हम आर्थिक जंगर्णा को थोड़ा सब दीफ में जान लेते हैं आर्थिक जंगर्णा देश के सभी प्रतिष्ठानों के विभिसन सन्चालन गत एवं सर्षनागत प्रिवर्ति कारको पर different types की सूषनाय भी उपलपत कराती है आर्थिक जंगर्णा देश में सभी आर्थिक प्रतिष्ठानों की आर्थिक गत विधियों के भौग अलिक विस्तार, नमबर अफ परसन इंप्लॉईड, नमबर अफ स्टैबलिश्मेंट, टाइप अफ ओनर्शिप, सोर्स अफ फिनांस, इत्यादी के बारे में महत्वपूर इंफरमेशन प्रोवाइट कर आती है आर्थिक जनगर्णा के दोरान कलिक किये गए इंफरमेशन, स्टेट और डिश्टिक्स तरोव पर सामाजिक आर्थिक विकास समन्नी योजना रिर्मार के लिए उप्योगी होती है अब हम देख लेते हैं आर्थिक जनगर्णा 2019 को थोड़ा सा ब्रीफ में येर 2019 में 7 आर्थिक जनगर्णा का संचालन सांखिक एवं कारिकरम कारेवन मंत्राले दाट इस Ministry of Statistics and Program Implementation द्वारा किया जा रहा है वर्तमान आर्थिक जनगर्णा में सांखिकी एवं कारिकरम कारेवन मंत्राले ने 7 आर्थिक जनगर्णा के लिए कारेवन एजनसी के रूप में Electronics एवं सूचना प्रदोगी की मंत्राले के तहत एक Special Purpose Vehicle Common Service Center E-Governance Service India Limited के साथ साज़ेदारी की है साथवी आर्थिक जनगर्णा में आकनों के संग्रह, सत्यापन, रिपोर्ट स्रिजन एवं प्रसार के लिए एक IT आधारे Digital Platform का उपयोग किया जाएगा आर्थिक जनगर्णा के तहत गैर फार्म क्रिशी एवं गैर क्रिशी छेतर में वस्तूओं, सेवाओं के उत्पादन या विस्तार से जुड़े कि घरेलू दमों सहित सभी प्रतिष्ठानों को सामिल किया जाएगा अब हम देख लेते हैं इससे पहले कितनी आर्थिक जनगर्णाय हो चुकी हैं तो अभी तक केंदरी सांखी की एवं कारेकरम कारेवयन मंत्राले ने छे आर्थिक जनगर्णाय संचालित की हैं जिसमें से पहली आर्थिक जनगर्णा येर 1977 में होई थी, 2nd 1980 में, 3rd 1990 में, 4th 1998 में, 5th 2005 में, 6th 2013 में, 7th अभी 2019 में चल ही रहा है अलास में इस वीडियो में हम जान लेते हैं Common Service Center E Governance Service India Limited के बारे में जो की इस बार Economic Census संचालित करने में गवर्मेंट का हिल्प कर रहा है तो CSE E Governance Services India Limited को Company Adenium 1956 के तहत Electronics और सूचना प्रदोगी की मंत्राले द्वारा स्थापित किया गया है जिसका उद्देश CSE युजना के कार्यवेयन की निगरानी करना है जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि CSE इस बार Government का हेल्प कर रहा है Economic Census को कम्प्लीट करने में युजना को feasibility और stability प्रदान करने के अलावा ये CSE के माध्यम से नागरिकों को सेवाओं की डिलिवरी हेतू एक केंद्रिकृत और सहियोगी रूप रेखा भी प्रदान करता है तो आज के इस वीडियो में इतना ही I hope आपको 7th Economic Census के बारे में brief information मिल गया हो और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको वीडियो की रेगलर अब्डेट्स मिल दी रहें तो सी यू इन नेक्स वीडियो तिल देन गुडबाई